राजिस्थान के कोटा सहर में गुमानपुरा थाना इलाके में गुरुबार शुबह दोबाइक सवार बदमासों ने थोक सब्जी मंडी में एक दुकान के मुनीम के साथ पच्चास हजार की लूट की बारदात कर दी पुलिस ने दूसरे दिन आरोपियों को ग्रफतार कर लिया सुचना के अनुशार बदमासों ने फाइरिंग भी की जिसमें मंडी का मुनीम बाल बाल बच गया पुलिस ने मुनीम की शिकायत पर रिपोर्ट दर्ज करते हुए आरोपी आसिफ पुत्र अब्दुल हकीम उम्र बीस वर्ष निवासी कोटडी कोटा और शहनवाज अनसारी पुत्र शलीम एहमद उम्र बाइस वर्ष निवासी बंजारा कॉलोनी कोटा को ग्रफतार कर लिय देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर